साथियों, जय भीम, नमो बुद्धाय। श्रमण आगाज यूट्यूब चैनल के माध्यम से मैं प्रवीण सुतरिया हमारी विरासत में आपका स्वागत करता हूं। आज मैं आपको बताने जा रहा हूं देव की मोरी, यानी कि भारत के गुजरात राज्य के उत्तरी भाग में अरवल्ली जिला की बगल में शामलाजी नगर के पास देव की मोरी नाम का एक गांव है। उस गांव में बुद्धा के कुछ स्तूप मिले हैं। इसकी जानकारी मैं आपको देना चाहता हूं। ईसा पूर्व एक सौ सत्ताईस में यहाँ राजा रुद्रसेन का शासन चल रहा था। सुनने में आया है कि राजा यानी कि किंग रुद्रसेन ने इस स्तूप का निर्माण करवाया था। ये जो स्तूप है जिसको देव की मोरी के नाम से पहचाना जाता है, वो मेशो नदी जो है रिवर, उसके सामने है। देव की मोरी का अर्थ यानी कि उसका मतलब ये होता है कि देव की मोरी का यानी कि देव की सन्मुख, तथागत के सन्मुख होना। ये जो ये पूरी जगह जो है वो नदी, जो मेशो नदी है रिवर, उसके पट पर बड़े बहुत बड़े विस्तार पे ये है। पूरा जो नदी के ये जो मेशो नदी के बगल में जो ये बहुत बड़ा एक पहाड़ जैसा हिल थी, जिसका नाम वहाँ के लोग, जो स्थानीय लोग थे, उसको राजा भोज की टेकरी के नाम से पहचानते थे। लेकिन सर सयाजीराव गायकवाड़ विश्वविद्यालय बड़ौदा का पुरातन विभाग के द्वारा 1960 से लेकर 1963 तक तीन साल तक यहाँ खुदाई काम हुआ और इस खुदाई काम में से एक बहुत बड़ा स्तूप मिला। वो पूरा स्तूप जो है वो ईंटों का बनाया हुआ है, इसलिए उसको ईटेरी स्तूप से जाना गया है। और दूसरे बगल में उसी की नज़दीक में दूसरे और दो छोटे-छोटे बुद्ध विहार मिले हैं। तो तीनों जो बुद्ध विहार वहाँ जो है इसको इटेरी बुद्ध विहार के नाम से पहचाना गया है। ये जो बुद्ध विहार का जो विस्तार है 48 बाय 45 मीटर लंबा है, लंबा चौड़ा है ये। उसका जो प्रवेश द्वार है वो उत्तराभिमुख यानी कि उत्तर दिशा के सन्मुख है और अंदर बहुत बड़ा खुला एक हॉल है। मुझे ऐसा लग रहा है कि ये वहाँ हमारे बहुत भिक्षु बैठकर वार्तालाप करते होंगे। ये जो बहुत बड़ा मैदान जैसा ये जो बना है वो करीबन उसके सामने है इकतीस अलग-अलग कमरे हैं, यानी कि बहुत बड़ा इतने इतना ज़्यादा कमरा देखकर ऐसा लगता है कि वहाँ बहुत सारे बौद्ध भिक्षु रहते होंगे। और ये पूरा जो विहार जो है बुद्ध विहार, उसके पीछे का भाग जो है उसको कोट से यानी कि दीवार बनाकर वो पूरा सुरक्षित किया गया है। उसका दूसरा स्थल जो है सामने वाला जो छोटा बुद्ध विहार है, यानी कि दो और बुद्ध विहार मिले हैं, उसका प्रवेश द्वार जो है पश्चिमाभिमुख है। ये तो ये जो पूरा हिल था, जो पहले वहाँ के स्थानिक लोग राजा भोज के टेकरी के नाम से उसके पहचानते थे, उसकी हाइट 40 फीट तक थी और उसका जो पूरा उसका घेरावा था वो करीबन सात सौ चौपन फुट इसका विस्तार था। इतना लंबा चौड़ा यानी कि 40 फुट उसकी हाइट थी, 745 उसका पूरा विस्तार में इससे फैला हुआ था। जब उसका खोदकाम यानी कि खुदाई जब शुरू की तो इसमें से बहुत बड़ा महास्तूप निकल के आया है। ये जो स्तूप है वो तीन मजला है, यानी कि उसको तीन अलग-अलग स्टेप है। जो पहला स्टेप है यानी कि जो पूरा बैठने की जो व्यवस्था है वहाँ जो पूरा एक आसन लगा हुआ है। दूसरा जो है वो इसके तद्दन नीचे का भाग है, जिसकी लंबाई चौड़ाई 25.8 बाई 25.8 मीटर की है, जो ज़मीन से करीबन 2.5 मीटर हाइट पर है। और ये पूरा जो हमारे जो बौद्ध भिक्षु वहाँ रहते होंगे वो यहाँ बैठकर वो प्रवचन करते होंगे, यानी कि प्रशिक्षण लेते रहे होंगे। जो पूरे वहाँ जो ये 31 कमरे जो है उसके जो स्तंभ बनाए गए हैं उस पर बड़ी-बड़ी मैथमेटिकली वो अलग-अलग चित्र वहाँ लगाए गए, यानी कि वो ऐसे मिट्टी में या वहाँ की वो जो डिज़ाइन है वो वहाँ की गई, जिसमें ज़्यादातर वेल जो होती है, पान जो होते हैं, उनका काफ़ी अच्छा वहाँ दिखाया गया है। दूसरी जो पीठाधीन वहाँ बैठने की जो है, जिसको गवाक्षो बोलते हैं, वहाँ बुद्ध की मिट्टी की प्रतिमाएं मिली हैं। जो वो बुद्धा बुद्धा की जो प्रतिमा मिली है वो मिट्टी से बनाई हुई है। वो पहली बार ऐसा देखा गया है कि बुद्धा की मूर्ति मिट्टी जो होती है उसको बनाकर उसमें से बुद्धा का पूरा स्टेचू वहाँ बनाया हुआ है और वो ध्यानावस्था में है बुद्धा का स्टेचू। और जो वो महास्तूप जो बनाया है उसका जो ऊपर का हिस्सा जो है वो पूरा गोलाकार है, अंडाकार है। और वहाँ जो सारी बुद्धा की मूर्ति लगी हुई है वो पूर्वाभिमुख रखा हुआ है। जो पूरा महास्तूप जो बना है उसके मध्य भाग में जो ऐसा सुना गया है, वहाँ से जो Archaeological of Survey of India को जो जहाँ से जो चीज़ें मिली, तो स्तूप के बरोबर मध्य में, बीच में, ज़मीन से अंदर से गड़ा हुआ एक बहुत बड़ा पत्थर मिला। वो पत्थर के अंदर एक डब्बा मिला है, इसमें कुछ मिट्टी के बर्तन रखे हुए हैं। आज तक ये मिट्टी के बर्तन जो है वो दूसरी ओर कहीं स्तूप में नहीं मिले। ये देव की मोरी जो महास्तूप मिला है वहाँ ये मिट्टी के बर्तन मिले हैं और बुद्धा की मूर्तियाँ जो है वो भी मिट्टी की है और पत्थर भी वहाँ से मिले हैं। वो जो बुद्धा का वो जो मिट्टी का वो पूरा एक कुंज मिला है, उसमें वो ज़मीन के नीचे था, उसको बाहर निकाला था तो उस पर वो ढक्कन भी था। वो ढक्कन के ऊपर प्राकृतिक पद भाषा में लिखा हुआ कुछ लिपि भी लिखी हुई है, कुछ लेख लिखे हुए हैं। जो लिखा गई, जो लिपि लिखी गई है, जो वहाँ का राजा था रुद्रसेन तीसरा, उसी राजा ने शायद ये बुद्धा का ये पूरा जो अवशेष है वो वहाँ ज़मीन में उसने गाड़ा होगा उस समय। ऐसा शायद लगता है कि उसी रुद्रसेन के राज्यकाल दरमियान में कथित राजा राजवियों ने, वहाँ के राजाओं ने वहाँ ऐसा जो लिपि मिली उसमें ऐसा लिखा है कि जो वहाँ बहुत भिक्षु रहा करते थे, उसमें एक बहुत भिक्षु जो वहाँ के पदाधिकारी थे उसका नाम था अग्निवर्मा, और दूसरे जो बहुत भिक्षु थे भिक्षु थे उसका नाम था सुदर्शन। वो दोनों भिक्षुओं ने शायद ये महास्तूप बनाया होगा, ऐसा आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया का वहाँ से जो लिपि लिख कर लिखा हुआ जो मिला है, ईसा पूर्व एक सौ सत्ताईस की ये बात मैं कर रहा हूँ। और वहाँ से जो दावड़ा मिला है उस पर जो ढक्कन था वो अंदर और बाहर से त्रिपिटक का सूत्र, यानी कि कुछ लिपि में जो त्रिपिटक लिखा हुआ है उसको वहाँ उसकी लिपि वो वहाँ इस में लिखी हुई मिल रही है। और अंदर से तांबे का कुछ मिला है, कुछ धातु के टुकड़े मिले हैं, कुछ माड़े के मणके कुछ मिले हैं, कुछ इसमें बुद्धा का शरीर का जो बुद्धा के जब बुद्ध का परिनिर्वाण हुआ होगा उस समय उनके कुछ अवशेष जो थे उनमें से सोने की एक शीशी मिली है, रेशम की कपड़े की एक वो भी मिली, और चांदी कुछ चंदन के टुकड़े मिले हैं। जो ये चंदन के जो टुकड़े हैं वो जले हुए हैं। तो इससे ये लगता है कि बुद्धा का परिनिर्वाण होने के बाद जो ये सारी चीज़ यहाँ से मिली है तो उसमें बुद्धा ने, बुद्धा का जो चंदन के वहाँ जो लकड़ी होगी या तो ये वो सोने की सीसी मिले हैं, रेशम के कुछ कपड़े की कुछ मिले हैं। तो ये सब चीज़ वहाँ से उपलब्ध हुई है। वो जो तीन स्तूप वहाँ मिले हैं, वो बड़ा जो स्तूप है और दो छोटे स्तूप हैं। जो दूसरे और चीज़ जो मैं बता रहा हूँ कि महास्तूप, महाविहार, छोटा स्तूप जो था वो छोटे स्तूप थे, वो चैत्य विहार था और चार छोटे छोटे और स्तूप वहाँ से मिले हैं। और वहाँ जो ये स्तूप बनाया है वो ईंटों से बना हुआ है और ईंटों की जो साइज वो बहुत बड़ी है। ईंटों पर अलग अलग जात के तरीके के नक्शी काम यानी कि चित्र काम, कला कारीगरी इस ईंटों पर लगाई गई है। और वहाँ के जो आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया का कहना है कि ये ईसा पूर्व चौथी सदी में जो ये अभी मिले हैं वहाँ से जो अवशेष, उस पर से वो उसका अभ्यास करके ये दिखाया गया है कि ईसा पूर्व चौथी सदी में सत्रप काल में ये देव की मोरी जो है वो बौद्ध धर्म का बहुत बड़ा केंद्र रहा होगा। जो खुदाई की गई उस जगह पे, तो वहाँ से माटी के विविध आकार प्रकार के और अलग-अलग कद के बहुत सारे वहाँ से चीज़ वस्तु हासिल हुई। इसमें कुछ धूप है, कोड़िया है, कोठी है, कुछ घड़े हैं, कुछ कुलड़ी है, कुछ नारचा वाले पानी भरने के लिए वो मिट्टी के वो मिले, पात्र मिले हैं। ऐसे बहुत सारे वहाँ से अवशेष प्राप्त हुए हैं। कुछ पत्थर की चीज़ें भी वहाँ से मिली हैं। और सबसे एक चौंकाने वाली बात ये है, वहाँ से जो मिली है वो हमारे गुजरात में जो अभी मट्टी काम जो करते हैं उसके जो पिंडोला होते हैं, मिट्टी के वैसे बर्तन बनाने का, जिसको वो भी वहाँ से मिला है। कुछ हथौड़ियाँ भी मिली है और बहुत सारी बुद्ध की प्रतिमाओं के टुकड़े भी वहाँ से मिली है। कुछ थाली मिली है, स्लेट मिला है, कुछ रख प्लेट मिली है वहाँ से, कुछ ये अनाज दड़ने के लिए घंटी होती है वहाँ, वो वहाँ से मिली है। बहुत सारे कुछ लोखंड के नमूने भी वहाँ से जुद अलग अलग प्रकार के खीले मिले हैं वहाँ से। कुछ वहाँ जो तीर तीर कामठे हुआ करते थे उसके तीर जो होते वो भी मिले हैं वहाँ से। ये भाले फेंक जो तो प्याला होता है उसका आगे का भाग जो होते वो मिला है। छड़ी मिले हैं, खंजर का कुछ मिले, कड़ा कुछ मिले, छीणी, दातरडू, कोदाड़ी, तवेचो, कातर जैसे बहुत सारे वहाँ ये हथियार भी मिले हैं। ये बुद्धा के जितने भी आज दिन तक जहाँ पूरे भारत में और भारत की बाहर जिस जगह पर बुद्ध के स्तूप मिले हैं या तो, लेकिन ये जो मैं बता रहा हूँ कि ये जो हथियार जो मिले हैं स्टील के, वो पहली बार ये देव की मोरी में मिले हैं। कुछ जो दरवाज़ा होता है उसके दरवाजे की जो लॉक करने की जो सांकड़ होती है वो भी वहाँ से मिली है। और बहुत सारी चीज़ें वहाँ से देव की मोरी की जो जगह है वहाँ से प्राप्त हुई है। ये जो खुदाई हुआ उस जगह पर कहा जाता है कि सत्रप कालना और उज्जैन और वल्लभी जो एक ज़माने में बुद्धा का बहुत बड़ा केंद्र हुआ करते थे, वल्लभी और उज्जैन, वहाँ के जो राजा था मैत्रिक ना, उसमें से वहाँ से सिल्वर के सिक्के मिले हैं, यानी कि कॉइन्स मिले हैं, कुछ सिल्वर, कुछ गोल्ड, कुछ तांबे, कुछ शीशे का सिक्के मिले, बहुत सारे वहाँ कॉइन्स वहाँ से मिले हैं। सत्रप सिक्के जो है वहाँ का जो ये देव की मोरी में जो जगह पर हुए वो करीबन ईसा पूर्व सौ से लेके चार सौ तक का ये अनुमान कहा गया है कि वहाँ वो उस सेंचुरी में ये सब समय की ये कृतियाँ हैं जो आज तक वहाँ जो वो जो वो वो हिल है उसको वहाँ के लोग राजा भोज के नाम से जानते थे। जो खुदाई के दरमियान जब वो वहाँ से मिले खोद काम के खुदाई से आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया में, वो सारी चीज़ पाषाण युग में जो चीज़ थी वो चीज़ वहाँ से आज मिली है। ये पूरा चीज़ जो है वो अब पूरे वो आज गुजरात के बड़ौदा शहर में सयाजीराव गायकवाड़ के जो संग्रहालय है वहाँ सब चीज़ रखी हुई है। तो मैं आपको आह्वान करता हूँ श्रमण आगाज की ओर से कि आप गुजरात आइए और ये बुद्धा का बहुत बड़ा एक केंद्र था कभी एक ज़माने में, तो उसकी आप मुलाकात लीजिए।